सब्सक्राइब करिए भारत का बेस्ट बोडी बिल्डिंग चैनल बोडी बिल्डिंग के अंदर निकल गई वो पैसो के लिए Mr. Olympia नहीं खेला करते थे उनको बोडी बिल्डिंग से बेशुमार प्यार था और वो बोडी बिल्डिंग के लिए कुछ भी कर सकते थे मैं आपको एक छोटी सी कहानी बताना चाहता हूँ उनकी जिंदगी में कोई परपस नहीं था लाइफ के अंदर पर बोडी बिल्डिंग उनको सही रास्ते पे लेकर आई और उन्होंने अपनी पूरी जिंदगी चेंज कर दी बोडी बिल्डिंग से पर गाईज कहते हैं न वो किसमत में कुछ और ही लिखा होता है उपर वाले ने तो गाईज आप लोग को पता है कि 2019 के अंदर शॉन रोडन पे एक आरोप लगा था और उस आरोप की वज़े से उनको बैन कर दिया गया था आयफ बीबी से और आयफ बी मेंने कोई रिसर्च नहीं करी इन आरोपो पर उन्होंने सीधा शॉन रोडन को बैन कर दिया हाला कि शॉन रोडन ने कोई क्राइम ना करा हो कोई प्रूवन क्राइम ना किया हो और किसी भी बॉडी बिल्डर के लिए एक बहुत मुश्किल टाइम होगा कि आप एक मिस्टर उलम्पिया से आपको निकाल दिया गया हो आपको बैन कर दिया गया हो एक ही पल के अंदर तो कैस यही शॉन रोडन के साथ हुआ था शॉन रोडन एक ट्रिमेंडेस स्ट्रेस के अंदर थे जो इतने टाइम से वो कंपीट नहीं कर पा रहे थे 2019, 2020, 2021 इन तीन सालों के अंदर बहुत कुछ चेंज हो गया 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 उनकी जो लाइवली हुड थी जो बॉड़ी बिल्डिंग थी 2018 के बाद उनके पास कोई लाइवली हुड ही नहीं थी गयाई और वॉप्ई नहीं हो अचुत कर पा रहे थे वो पैसा नहीं जोड़ पा रहे थे अपनी फैम्ली लिए गयाई यहां तक कि उनकी फैमली भी उनको छोड़के चले गी जो उनकी एक्स वाइव थी वो भी उनको छोड़के चले गई थी काईस तो Sean Roden एक ऐसे दोर से गुजर रहे थे कि मैंने ही चाहूँगा कि किसी का दुश्मन भी ऐसे दोर से गुजरे because Sean Roden एक बहुत ही positive इंसान थे guys और उनके साथ जो ये हरकते हो रही थी IFBB ने उनको ban कर दिया, उनको support नहीं किया उनके friends, उनकी family ने तक उनको धोका दे दिया तो गई Sean Roden एक tremendous stress के अंदर थे और जब इनसान stress के अंदर होता है guys तो एक ही चीज हो सकती है वो अंदर से खतम हो जाता है और वही हुआ Sean Roden के साथ जो उनका दिल था, वो बिलकुल तूट चुका था और तब ही guys, उनको Saturday सुबा heart attack आ गया था अगर मैं scientific reasons के बारे में बात करूँ तो heart attack, real reason है उनके मौत का, पर अगर guys, मैं बाकी सारे factors के बारे में बात करूँ जो उनके साथ नाइंसाफी होई उनको अपना नाम clear करने का भी मौका नहीं मिला, अपना आपको innocent proof करने का मौका नहीं मिला, जो उन पे आरोप लगे थे 2018 के अंदर, 2019 के अंदर guys, उनको financially problem थी, उनको health wise problems थी, पर तब भी guys, वो रुके नहीं वो हमेशा hopeful थे कि वो next year ज़रूर compete करेंगी IFBB उनका नाम clear कर देगी पर guys, नहीं हुआ ऐसा IFBB ने Sean Rodan को chance ही नहीं दिया complete करने का, और guys, इसी reason की वज़े से, Sean Rodan को heart attack आगया, stress की वज़े से, और guys मैं यह नहीं कहूँगा कि anabolics इसका reason नहीं थे, बिल्कुल थे इसका reason anabolics, पर guys, जो mind होता है वो सबसे powerful muscle होता है किसी बी, इनसान का, और वही guys, Sean Rodan वहाँ पे मात खा गए तो guys, अब मैं कुछ कहना चाहूँगा नी end of the day, हम लोग Sean Rodan को इंसाफ नहीं दे पाए और शायद कभी दे भी नहीं पाएंगे because अब इस दुनिया में ही नहीं रहे है मैं बहुत जादा होफफुल दा कि अब Sean Rodan next year रहेंगे, complete करेंगे अब बहुत excited होता था कि मन उनको complete करता हूँगा और guys, मैं कुछ और scientific चीज़ों के बारे में बात करना चाहूँगा उनका जो heart attack था वो इसलिए भी दा, क्योंकि वो काफे ज़ता overweight थे अपने off-season में वो 290 pound के बताए जा रहे थे almost 300 pound के बताए जा रहे थे अपने off-season के अंदर और जो bodybuilder जो की 46 years old को हो और इतना heavy weight carry करे अपनी body पे उसमें complications ज़रूर आते हैं guys तो guys, anabolics उनके साथ जो 9 साफ योई थी उसका stress और भी काफी सारे factors की वज़े से Sean Rodan को heart attack आ गया और इस वज़े से उनकी मौथ हो गई तो guys मैं सबसे पहरे sorry बोलना चाहूँगा Sean Rodan को कि हम उनको justice नहीं दे पाए पर guys, मैं चाहता हूँ आप लोग इस वीडियो के अंदर comment करके बताओ कि आपको Sean Rodan की best memory आपकी क्या है उनकी आप कोई भी memory उनके बार में describe कर सकते हो कि आपको उनकी physique अच्छी लगती थी आपको उनका attitude अच्छा लगता था जो भी हो आप लोग comments के अंदर बताओ और guys इस वीडियो को ज़रूँ शेयर करें उस दोस के साथ जो की Sean Rodan और Bodybuilding के बहुत बड़े फैन है तो मैं आप लोग को मिलता हूँ अगली वीडियो के साथ अब तक के लिए अपना ख्याल रखें तिल देन टेक केर and बाई